आज की रेसिपी में हम बनाएँगे एक आसान सा मिठाई जो कि बहुत कम ingredients में बनता है। आज हम बनाएँगे lauki ki barfi. आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है और बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट भी है। तो चलिए फटाफट lauki ki barfi बनाना शुरू करते हैं। ये दो लौकी का यूज हम करेंगे lauki ki barfi बनाने के लिए। बर्फ़ी बनाने के लिए जो लौकी हम यूज़ करेंगे वो ज़्यादा पका हुआ नहीं चाहिए, उसका ऊपर का जो छिलका ग्रीन रहना चाहिए, येलो नहीं होना चाहिए। पहले हम लौकी का ऊपर का कवर निकाल देंगे, फिर उसके अंदर में जहाँ सीड्स रहता है, सॉफ्ट वाला जो आता है उसका बीज वाला हिस्सा, उसको भी निकाल देंगे। फिर इसको हम कद्दूकस करेंगे lauki ki barfi बनाने के लिए। कद्दूकस करने के लिए लौकी को मैं ये वाला यूज़ करने वाली हूँ। आप थोड़ा छोटा या थोड़ा बड़ा साइज वाला भी ग्रेटर यूज़ कर सकते हो। लौकी को मैंने कद्दूकस कर लिया है। इसमें पानी का अंश बहुत ज़्यादा रहता है, तो इसको जब हम भूनेंगे या कुक करेंगे पहले इसको इस तरीके से पानी निकाल के फिर इसको भूनेंगे, क्योंकि अगर इसके साथ हमने डाल दिए तो बहुत ज़्यादा पानी है, कुक होने के लिए टाइम लगेगा। पहले एक पैन को गरम करेंगे, उसमें हम टू टेबलस्पून घी ले लेंगे। घी जब मेल्ट हो जाएगा उसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ लौकी को। लौकी को दो तीन मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम में भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। लौकी का खीर जिस तरीके से हम बनाते हैं उस तरीके से भी हम बर्फ़ी बना सकते हैं, जैसे कि दूध में पहले लौकी को डाल के उबाल के उसको गाढ़ा करके भी उसका बर्फ़ी बनाया जा सकता है। इस तरीके से बनाने से भी बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है और टेस्टी भी लगता है। कम से कम ढाई से तीन मिनट तक स्लो मीडियम फ्लेम में हम लौकी को भून लेंगे। लौकी को भूनते हुए तीन मिनट हो चुका है, तो अभी हम इसमें डालेंगे एक कप उबला हुआ दूध। फिर से एक बार मिलाते हुए इसको कुक करना है कम से कम दो से तीन मिनट तक स्लो मीडियम फ्लेम में। पैन को बिना कवर किए हुए ही कुक करना है। दो ढाई मिनट अभी हो चुका है, तो इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी शक्कर। ingredients के लिए आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। शक्कर गर्म होते ही लौकी के साथ मिलकर चाशनी जब बन जाएगा, इसमें पानी का अंश थोड़ा आ जाएगा। अभी हम डालेंगे लिक्विड ग्रीन फूड कलर तीन से चार बूंदे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। लेकिन फूड कलर डालने से बर्फी का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है।
आप देख सकते हैं साइड से शक्कर मेल्ट होके पानी जैसा दिखाई दे रहा है और कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है लौकी का। अभी हम डालेंगे छः टेबलस्पून कंडेंस मिल्क ताकि लौकी का जो बर्फ़ी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। फिर से एक बार मिलाते हुए सारे चीज़ को कुक करेंगे। फ्लेम को बिल्कुल हाई नहीं करना है, स्लो मीडियम फ्लेम में इसको कुक करना है और जब तक लौकी गाढ़ा ना हो जाए तब तक कुक करना है। चार मिनट कुक करने के बाद अभी ये गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हैं हलवा वाला टेक्सचर में आ चुका है। तो अभी हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून ग्रीन इलायची की पाउडर। इस टाइम आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स अपने मन चाहे इसमें डाल सकते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके। अभी हम फ्लेम को बंद करेंगे। ये वाला ट्रे में हम बर्फ़ी को जमाएंगे तो पहले इसको हम ग्रीस कर लेंगे। आधा टीस्पून घी मैंने ले लिया है। अच्छे से ये जो पैन है उसको ग्रीस कर लेंगे ताकि बर्फ़ी जब हम निकालें वो आसानी से निकल के आ जाए। अभी हम लौकी को इसमें डालेंगे। स्पैचुला में प्रेस करते हुए इसको साइज करेंगे। शेप देने के लिए, स्क्वायर साइज में कट करने के लिए इसको साइज करना ज़रूरी है। ऊपर से कटी हुई बादाम और किशमिश ऐड करेंगे। स्पैचुला में ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि बर्फ़ी के साथ ये अच्छे से चिपक जाए। अभी हम इसको फ्रिज में एक घंटे के लिए रखेंगे। एक घंटे बाद मैं lauki ki barfi को फ्रिज से निकाल के लाई हूँ। ये अच्छे से सेट हो चुका है। बर्फ़ी को अभी हम पीसेस में कट करेंगे। कट करने से पहले हम ऊपर से थोड़ा सा दाग लगा देंगे ताकि जो पीसेस हमारा साइज होके निकले। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आया है और अच्छे से पीसेस निकला है। एक प्लेट में हम lauki ki barfi को अरेंज कर लेंगे। lauki ki barfi अभी सर्विंग के लिए तैयार है। ये वाला रेसिपी आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट रहता है। अगर आपके पास कलर अवेलेबल है तो ग्रीन कलर इसमें ज़रूर डाल कर ही बनाएं, बहुत ही सुंदर कलर आता है। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरह की बहुत सारे रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके।